तो स्वागत आप सभी का यूपी की टॉप 20 न्यूज में। चलिए जानते हैं फटाफट से 20 महत्वपूर्ण बड़ी खबरें। आप हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आज की जानकारी बेहद खास है, जिससे आपको और हमको कुछ ना कुछ लाभ तो जरूर मिल जाएगा। एक एक करके सारी जानकारी बताएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें पहले खबर की तो ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने लॉन्च किया है कंज्यूमर ऐप। अब उपभोक्ता खुद निकाल सकेंगे अपना बिजली बिल। जी हाँ दोस्तों, बिजली उपभोक्ताओं को अब बिल का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, वे खुद ही बिल निकाल सकेंगे और समय पर जमा भी कर सकेंगे। यह संभव हुआ है उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन की वेबसाइट पर दिए गए लिंक और विभाग के कंज्यूमर ऐप से। रविवार को ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने फील्ड हॉस्टल में इस ऐप और वेबसाइट को लॉन्च किया है। ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने बताया कि बिलिंग संबंधी समस्याओं और शिकायतों से हमेशा के लिए निजात दिलाने तथा मीटर रीडर द्वारा की जा रही गलत रीडिंग और गलत बिलिंग संबंधी शिकायतों से बचने के लिए उपभोक्ताओं को ट्रस्ट बिलिंग की सुविधा दी है। बकायदार उपभोक्ता एकमुश्त समाधान योजना के तहत अपना अंतिम हिसाब करा ले। वहीं तेलंगाना पहुंचे सीएम योगी ने हैदराबाद का नाम बदलने का वादा कर दिया है। बताया क्या होगा अगला नाम। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने भी शुक्रवार को कहा था कि तेलंगाना में सत्ता के आने पर 30 मिनट के भीतर भाजपा हैदराबाद का नाम बदलकर भाग्यनगर कर देगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार से तेलंगाना के चुनावी रण में उतर गए हैं। हैदराबाद का नाम बदलकर भाग्यनगर करने का वादा करने के बाद योगी ने रविवार को कहा कि अगर भाजपा सत्ता में आई तो तेलंगाना के महबूबनगर का नाम बदलकर पलामुरु कर दिया जाएगा। महबूबनगर में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा कि वह माफिया राज के खिलाफ लोगों को आगाह करने और महबूबनगर को पलामुरु के रूप में स्थापित करने के लिए तेलंगाना आए हैं। वहीं मुख्य सचिव ने दिए निर्देश, कानून व्यवस्था को लेकर सतर्क रहें, हेडक्वार्टर पर ही करें रात्रि में निवास। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र ने कहा कि कार्तिक पूर्णिमा पर स्नान आदि मेलों के आयोजन के लिहाज से यह समय संवेदनशील है, हमें सतर्क सावधान रहना होगा। सीओ, थानेदार और वरिष्ठ पुलिस अधिकारी अपने हेडक्वार्टर पर ही रात में निवास करें ताकि आवश्यकता पड़ने पर पीड़ित व्यक्ति को तत्काल सहायता मिल सके। साथ ही निर्धारित समय पर कार्यालय में जन सुनवाई हो सके। वहीं मुस्लिम से हिंदू बनी खुशबू को अगवा कर ले गए मायके वाले, बरेली के युवक से किया था प्रेम विवाह। जय दोस्तों, भदोही संत रविदास नगर की निवासी खुशबू बानो उर्फ खुशबू सक्सेना को उसकी मां और भाई बरेली के भोजीपुरा स्थित ससुराल से अगवा कर ले गए। खुशबू ने धर्म परिवर्तन कर विशाल सक्सेना से प्रेम विवाह किया था। पति विशाल ने भोजीपुरा थाने में शिकायत दर्ज कराई है। भोजीपुरा पुलिस भदोही पुलिस से संपर्क कर पीड़ित की मदद में जुटी है। 24 साल की खुशबू बानो का फेसबुक के जरिए विशाल सक्सेना से संपर्क हुआ था। दोनों में दोस्ती हुई, फिर प्यार हो गया। पिछले महीने 11 अक्टूबर को विशाल के साथ बरेली आई और अगस्त मुनि आश्रम पहुंची। यहां पंडित के के शंखधार के सामने उसने धर्म परिवर्तन कर विशाल से शादी कर ली। वहीं यूपी के किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी है। अब खेतों में ड्रोन से होगा छिड़काव, शुरू हुआ है पायलट प्रोजेक्ट। उत्तर प्रदेश के बरेली जिले में पहली बार खेती में किसानों की मदद के लिए ड्रोन पहुंचेगा। कई गांवों में ड्रोन से तरल यूरिया व डीएपी उर्वरकों का छिड़काव किया गया है। आगामी दिनों में रबी की फसल बुआई में भी ड्रोन तकनीकी का उपयोग किया जाएगा। ड्रोन से एक दिन में 20 से 25 एकड़ फसल का छिड़काव किया जा सकता है।
वहीं अखिलेश यादव ने केंद्र और योगी सरकार के कामकाज पर उठाए सवाल, नोटबंदी से लेकर पुलिस भर्ती तक का किया जिक्र। अखिलेश यादव ने महारैली के मंच से बीजेपी की केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार को जोरदार हमला किया है। उन्होंने पुलिस में नई भर्ती और नोटबंदी को लेकर कई सवाल उठाए हैं। अखिलेश ने मंच से उत्तर प्रदेश में पुलिस में हुई नई भर्ती का भी जिक्र किया। चार पैर वाली नई भर्ती को लेकर अखिलेश यादव सरकार को घेरते हुए नजर आई। वहीं अखिलेश यादव ने केंद्र के बीजेपी सरकार पर डिफेंस कॉरिडोर न बनने पर भी तंज कसा और कहा कि न तो डिफेंस कॉरिडोर बना है और न बम बने, न मिसाइल बनी और न ही कोई टैंकर बने। अगर सरकार कुछ नहीं बना पाई है तो कम से कम यह बीजेपी के लोग एक सुतली बम तो बना देते। वहीं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी से कहा, भारत अगर 2025 में पाकिस्तान आने से इनकार करता है तो मुआवजा दिया जाए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद से कहा कि अगर भारत उसकी मेजबानी में 2025 में होने वाले चैंपियन ट्रॉफी में आने से इनकार करता है तो पीसीबी को इसकी भरपाई करनी चाहिए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी से चैंपियन ट्रॉफी 2025 की मेजबानी के अधिकार करार पर उसके साथ हस्ताक्षर करने का आग्रह किया और साथ ही जोर दिया कि अगर भारत राजनीतिक और सुरक्षा कारणों का हवाला देते हुए उनके देश की यात्रा से इनकार करता है तो पीसीबी को इसकी भरपाई की जानी चाहिए। वहीं राम जन्मभूमि मंदिर में अर्चक की नियुक्त प्रक्रिया पर उठे सवाल, ट्रस्ट ने कहा जाति आधार नहीं है। श्री राम जन्मभूमि मंदिर में अर्चक भर्ती प्रक्रिया को लेकर सवाल उठने लगे हैं। वहीं श्री राम मंदिर ट्रस्ट ने साफ किया कि अर्चक की भर्ती जाति के आधार पर नहीं हो रही है। अर्चक भर्ती पर उठ रहे हैं सवाल, जाति के आधार पर नहीं होगा चयन। बदला बदला मिजाज है, जानिए आपके जिले में कब होगी बारिश, क्योंकि दोस्तों यूपी में दिसंबर आते ही मौसम में बदलाव आना शुरू हो गया है। इसी क्रम में सोमवार को प्रदेश के कई जगहों पर बारिश हो सकती है। और आपको बता दें मंगलवार को भी बारिश का अलर्ट है। उधर न्यूनतम तापमान में लगातार कमी देखने को मिल रही है। बरेली और कानपुर में सबसे न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड किया गया है। मंगलवार और बुधवार को सुबह के वक्त घने कोहरे को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। उनतीस नवंबर को मौसम शुष्क रहने वाला है। न्यूनतम तापमान की बात करें तो बरेली और कानपुर में शहर में सबसे कम लगभग नौ डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान बना रहेगा। तो गजवा ए हिंद मॉड्यूल मामले में एनआईए का बड़ा एक्शन, यूपी गुजरात समेत कई राज्यों में छापे मारे हैं। अहम डॉक्यूमेंट और डिजिटल डिवाइस भी जब्त किया गया है। एनआईए की जांच के अनुसार आरोपी गरगूब पूरे भारत में आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए स्लीपर सेल जुटाने के उद्देश्य से ग्रुप के सदस्यों को प्रेरित कर रहा था। आरोपी गरगूब ने भारत के साथ साथ पाकिस्तान, बांग्लादेश और यमन सहित अन्य देशों के कई लोगों को ग्रुप में जोड़ा था, जो टेलीग्राम और वीआईपी मैसेंजर जैसे अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों पर एक्टिव थे। तो चलिए जान लेते हैं गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में, क्योंकि सोने के भाव में तेजी के बाद ब्रेक लगी है। चांदी का रेट भी स्थिर हुआ है। 10 ग्राम सोने का भाव क्या है, आइए इसको जान लेते हैं फटाफट से। जब दोस्तों सोने की कीमत थम गई है, चांदी का भाव भी स्थिर हुआ है। आपको बता दें दोस्तों मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के शहरों में यानी भोपाल, रायपुर, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, इंदौर में दस ग्राम सोने का लेटेस्ट रेट क्या है। आप यहाँ पे चौबीस कैरेट दस ग्राम सोने का रेट देख सकते हैं, साठ हजार आठ सौ अस्सी रुपए का मिलेगा। वहीं पर चौबीस कैरेट का भाव आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, जिसमें एक ग्राम चौबीस कैरेट सोना छह हजार अट्ठासी का, चौबीस कैरेट वाला दस ग्राम गोल्ड साठ हजार आठ सौ अस्सी का मिलेगा। वहीं बाईस कैरेट का भाव भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, बाईस कैरेट दस ग्राम का सोना सत्तावन हजार नौ सौ अस्सी का मिलेगा। चांदी का रेट देख लीजिए, एक ग्राम चांदी आपको अठहत्तर रुपए की मिलेगी, तो एक किलो चांदी की कीमत अस्सी हजार दो सौ रुपए होगी।
वही बैंक में कई पदों पर निकली है पंद्रह हजार से ज्यादा नौकरी। आवेदन से पहले देख लीजिए डिटेल। अगर आप ग्रेजुएट हैं बैंक में नौकरी पाना चाहते हैं तो आवेदन करने का यह सबसे अच्छा मौका है। कई बैंकों में अलग अलग पदों पर पंद्रह हजार से ज्यादा खाली पदों पर आवेदन निकले हैं। बैंक में नौकरी करने की तैयारी के लिए उम्मीदवारों के लिए भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई और आईडीबीआई बैंक ने पंद्रह हजार से ज्यादा खाली पदों पर आवेदन मांगे हैं। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार बैंक की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आईडीबीआई बैंक ने कुल 2100 रिक्त पदों पर ऑनलाइन भर्ती मांगी है। जूनियर असिस्टेंट मैनेजर यानी जेएएम ग्रेड ओ पर कुछ 800 पद और executive sales and operation ESO पर लगभग 1300 रिक्तियां शामिल हैं। वही महत्वपूर्ण तिथियां जान लीजिए। आवेदन शुरू होने की तारीख 22 नवंबर है और आवेदन की अंतिम तारीख 6 दिसंबर है। जूनियर असिस्टेंट मैनेजर के लिए ऑनलाइन टेस्ट इकतीस दिसंबर को होगा तो एग्जीक्यूटिव के लिए ऑनलाइन टेस्ट 30 दिसंबर को होगा। वही यूपी में दो करोड़ युवाओं को मुफ्त टैबलेट और स्मार्टफोन मिलने का रास्ता साफ हुआ है। योगी सरकार का बड़ा कदम है। आने वाले 25 दिसंबर को एक बार फिर से वितरण हो सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार दो करोड़ युवाओं को टैबलेट और स्मार्टफोन बांटने के लिए बड़ा फैसला ली है, जिसके लिए छत्तीस सौ करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। लैपटॉप बांटने के लिए सालाना बजट में छत्तीस सौ करोड़ का रुपए का प्रावधान हुआ है। नंद गोपाल ने कहा कि 2022 में सत्ता आने के बाद योगी सरकार ने लैपटॉप मोबाइल फोन बांटने के लिए प्रतिबद्ध है और सरकार इसको देगी। आने वाले 25 दिसंबर को इसका वितरण हो सकता है। प्रदेश सरकार के मंत्री ने कहा, skill India, Khelo India, make in India और डिजिटल इंडिया और साथ ही साथ स्टार्टअप इंडिया जैसी योजनाएं युवा पीढ़ी को आत्मनिर्भर बनाने के लिए शुरू की गई हैं। ये वजह कि सरकार युवाओं को हर संभव मंच दे रही है ताकि वह बेहतरी कर आगे बढ़ सके। तो आने वाले समय में आप अपने विद्यालय से संपर्क जरूर करिएगा, जिससे कि टैबलेट स्मार्टफोन आप भी प्राप्त कर सके। एक दिसंबर से बदल जाएंगे सिम कार्ड खरीदने के नियम, जान लीजिए वरना जाना होगा जेल। जी हां दोस्तों, दूरसंचार विभाग ने सिम कार्ड खरीदने और बेचने के नियमों में बदलाव किया है। सिम कार्ड खरीदने और बेचने वाले एक साथ ज्यादा सिम लेने पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। सिम विक्रेताओं को सही केवाईसी करनी होगी और एक आईडी पर एक सीमित संख्या में सिम इश्यू किया जाएगा। सरकार ने यह नियम फर्जी सिम कार्ड फ्रॉड को रोकने के लिए लागू किया है। यानी एक दिसंबर से सिम कार्ड खरीदने के नियम बदल जाएंगे। वही आज ही सेव कर लीजिए डेटा, वरना अगले हफ्ते डिलीट हो जाएगा ये जीमेल अकाउंट। जानिए क्या पूरा डिटेल है। गूगल एक दिसंबर 2023 से जीमेल अकाउंट को बंद करेगा। इसमें इनएक्टिव अकाउंट पॉलिसी लागू करने का ऐलान किया है। इस पॉलिसी के तहत जीमेल, फोटो, ड्राइव, डॉक्यूमेंट को बंद किया जाएगा। स्कूल और कारोबारी जगत के गूगल और जीमेल अकाउंट इसमें शामिल नहीं है। यूट्यूब और ब्लॉगर भी बाहर है। तो सरसों मूंगफली तेल की कीमतों में मामूली सुधार हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें सस्ते खाद्य तेलों के देश में बढ़ते आयात के बीच मंगलवार को दिल्ली तेल तिलहन बाजार में खाद्य तेल तिलहन कीमतों में कारोबार का मिला जुला रुख देखने को मिला है। आपको बता दें मूंगफली तेल और तिलहन के दाम में पर्याप्त सुधार देखने को मिला है, लेकिन आप यहाँ पे दाम देख सकते हैं तेल और तिलहनों के भाव इस प्रकार रहे हैं। सरसों तिलहन जो है वो चौवन सौ रुपए या चौवन सौ पचास रुपए के आसपास रहेगा। वही मूंगफली का तेल सात हजार से सात हजार पचास रुपए प्रति क्विंटल रहेगा। मूंगफली तेल मिल डिलीवरी जो गुजरात का है वो सत्रह हजार दो सौ रुपए प्रति क्विंटल रहेगा। मूंगफली रिफाइंड तेल चौबीस सौ नब्बे या सत्ताईस सौ पैंसठ रुपए प्रति टन के आसपास रहेगा। सरसों तेल दस हजार पांच सौ रुपए प्रति क्विंटल रहेगा। सरसों पक्की घानी का सत्रह सौ पचास से अठारह सौ तीस रुपए प्रति टीन मिलेगा।
मिलते हैं नए अपडेट में एक नई जानकारी के साथ। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।